Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कि किस तरह से आप अपने फेस के साइड चिन्स के जो बाल होते हैं ना, उनको उन्हें किस तरह से रिमूव कर सकते हैं। देखिए, बहुत से मेथड है जिनकी हेल्प से आप इन्हें इन हेयर्स को रिमूव कर सकते हैं, बट इसके लिए स्पेशल साइड चिन्स के लिए जो सबसे ज़्यादा इफ़ेक्टिव और सबसे ज़्यादा सेफ़ जो तरीका है वही मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। तो इसको ज़रूर यूज़ करना और देखना, आपको रिजल्ट्स बहुत अच्छे मिलने वाले हैं। ठीक है, तो बहुत से तरीके, क्योंकि ना जो अपनी थ्रेडिंग्स हैं, अपर लिप्स हैं, उनको फिर भी बाकी मेथड यूज़ करके हम रिमूव कर सकते हैं, लेकिन साइड चिन्स क्योंकि एक तो हम यहाँ पे नहीं चाहते कि और ज़्यादा ग्रोथ हमारी यहाँ पे हो, दूसरा अगर आपने कभी भी किसी और मेथड से अपने हेयर्स को रिमूव नहीं किया है तो ये मेथड बहुत इफ़ेक्टिव होने वाला है आपके लिए। ठीक है, तो बस देखना ये है कि किस तरह से आप इसको कर, करते हैं। एक बार में रिजल्ट नहीं मिलेंगे, मैंने कम से कम फोर टाइम मैं कर, कर चुकी हूँ, तब मुझे इसके रिजल्ट्स मिले हैं, तभी मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो चलिए देख लेते हैं कि आपको करना क्या है। सबसे पहले एक पतीला लेना है, उसमें हाफ कप पानी डालना है। मैंने यहाँ पे इसमें हाफ कप पानी डाला है और सेम ही क्वांटिटी में आपने इसमें दूध ऐड करना है। इसको हम अब, अब हम रख देंगे अच्छे से बॉयल होने के लिए और इसके अंदर ऐड करेंगे एक स्पून के आसपास शुगर। आप चाहें तो हाफ चम्मच भी डाल सकते हैं, मेरी यहाँ पे छोटी स्पून है इसलिए मैंने एक चम्मच डालना है। अब इसको अच्छे से बॉयल होने दें, जब ये हाफ रह जाएगा तब हम अपना जो फ्लेम है उसको बंद कर देंगे, उसके बाद हम इसको यूज़ करेंगे। ठीक है, आपको पता है कि बहुत से तरीक़ों से हम अपने हेयर्स को रिमूव कर सकते हैं, बट मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ कि वैक्सिंग या सेविंग और कोई भी मेथड आप साइड चिन्स पे यूज़ मत कीजिए। ठीक है, आप अपने अपर लिप्स पे अपनी थ्रेड, थ्रेडिंग को रिमूव करने के लिए कर सकते हैं और ये बिल्कुल सेफ़ होने वाला है। अगर आपको इसके यूज़ से किसी तरह की रेडनेस भी हो जाती है तो कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। नेक्स्ट डे जब आप देखेंगे ना, आपकी वो रेडनेस ख़त्म हो चुकी होगी। ठीक है, तो आप देख सकते हैं मेरा बिल्कुल हाफ रह चुका है दूध यहाँ पे, तो मैंने इसको डाल लिया है कप में। अब हमें चाहिएगा एक स्पून के आसपास आटा, जो वही आटा जिससे हम रोटी बनाते हैं। देखिए आटा आपको पता है हेयर्स को रिमूव करने के लिए बहुत इफ़ेक्टिव है और बहुत टाइम से पहले से इसको यूज़ किया जा रहा है। ठीक है, अब हम यूज़ करने वाले यहाँ पे हाफ स्पून के आसपास जो हमारा बेसन है वो सिर्फ हाफ स्पून लेना है। अब इसमें ऐड करनी है कस्तूरी हल्दी। अगर कस्तूरी हल्दी नहीं है तो नॉर्मल हल्दी भी यूज़ कर सकते हैं, बट मैं आपको कहूँगी अगर आप स्किन केयर करना चाहते हैं तो कस्तूरी हल्दी को यूज़ करना शुरू कर दो, बहुत अच्छे रिजल्ट्स उसके होते हैं। अब इसी दूध की हेल्प से हमने इसको अच्छे से एक घोल बनाना है। ठीक है, घोल बनाते टाइम याद रखना बहुत ज़्यादा थिक भी नहीं करना है और बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं करना है। ठीक है, बिल्कुल अच्छा ये एक घोल होना चाहिए, जैसा हमारा डोसे के जैसा होता है, कुछ कुछ वैसा वैसा, ठीक है। इसको घोलने के बाद आपने इसको थोड़ी देर के लिए रख देना है, लगभग दो से तीन मिनट के लिए। कोई भी स्किन केयर करते हैं, हमेशा बोलती हूँ कि क्लीन फेस पे आपको करना चाहिए। तो मैं यहाँ पे अपना DIY face wash से अपने फेस को क्लीन कर रही हूँ। अच्छे से अपने फेस को क्लीन करने के बाद अब हम करेंगे नेक्स्ट स्टेप को, ठीक है। क्योंकि क्लीन नहीं होगा तो जो भी हम चीज़ें इसके ऊपर लगाएंगे ना वो डीपली पेनिट्रेट होने वाली हैं और वो अंदर तक जाएंगी, इसलिए फेस का क्लीन होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। आप यहाँ पे देख सकते हैं मेरे जो साइड्स में बाल हैं ये कुछ इस तरह के हैं और यहाँ पे भी हैं जो कि बहुत छोटे हैं, नहीं दिखेंगे कैमरा में। इसलिए अगर आपको इस तरह की प्रॉब्लम है तो आप उनको ईज़िली इस मेथड से निकाल सकते हैं। और आप इस प्रोसेस को करेंगे ना तो आपको पता लगेगा, जब आप इसको निकालेंगे तो आपको फील होगा कि आपके बाल निकल रहे हैं। तो इसी तरह से एक साइड में मेरे कम है और एक साइड में मेरे ज़्यादा है। तो आप देख सकते हैं कुछ इस तरह के हैं। तो इनको बहुत ईज़िली आप घर पे निकाल सकते हैं, किसी की हेल्प की आपको ज़रूरत नहीं है। और जो चीज़ें हमारे पास घर में हैं उन्हीं उन्हीं का यूज़ करके हम इसको रिमूव करेंगे। अब हम क्लीन फेस पे इसको लगाने वाले हैं, अप्लाई करने वाले हैं कुछ इस तरह से। आप चाहें अगर आपके पास ब्रश है, ब्रश की हेल्प से भी लगा लो, अगर नहीं है तो आप फिंगर की हेल्प से भी लगा सकते हैं, ठीक है। जहाँ पे हमारे बाल ज़्यादा हैं, लाइक ईयर के आसपास और हमारी चिन के साइड्स में जो भी बाल है ना, तो वहाँ पे एक थिक लेयर लगानी है। अब बात कर लेते हैं, क्योंकि हमने इसमें दूध ऐड किया है, चीनी ऐड करी है और हमने इसमें ऐड किया है आटा और बेसन और हल्दी। तो इन सारी चीज़ों के बारे में बात कर लेते हैं। दूध आपको पता है बहुत अच्छा क्लींजर का काम करता है, स्किन वाइटनिंग का काम करता है, ठीक है। साथ ही साथ ये हमारे स्किन पे किसी भी तरह का धूल मिट्टी डर्ट जमा होती है ना, उसको भी निकालता है। बट इसमें हमने ऐड की है शुगर। शुगर इसलिए ऐड की है कि ये थोड़ा सा चिपचिपा हो जाए, ठीक है। ऑलरेडी इसके अंदर आटा है, आटा ऑलरेडी बहुत थिक हो जाता है, बहुत अच्छे से फेस पे चिपक जाता है, ठीक है। हल्दी यूज़ करी है। जब हम इसको रब कर रहे हैं, लगभग ट्वेंटी फाइव मिनट के बाद मैंने इसको रब किया था। जब हम इसको रब कर रहे हैं ना तो हो सकता है किसी किसी के फेस पे रेडनेस हो जाए, किसी के फेस पे कुछ छोटे छोटे दाने निकल आए, तो इन सब चीज़ों को ठीक करेगी हमारी हल्दी। साथ ही साथ ही हमारी जो भी प्रॉब्लम्स होगी ना उसको ये ठीक करती जाएगी, इसलिए हम यहाँ पे हल्दी यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। तो आप अगर आपको ऐसी प्रॉब्लम होती है कि पिंपल्स वगैरह हो रहे हैं या फिर रेडनेस हो रही है तो नेक्स्ट डे वो ठीक हो जाएगी। अगर नेक्स्ट डे इन केस आपकी ठीक नहीं होती है तो आप इसको दोबारा नहीं करेंगे, आप इसको बंद कर दीजिएगा, क्योंकि आपकी स्किन बहुत ज़्यादा सेंसिटिव है और वो इसके लिए रेडी नहीं है।
तो क्योंकि साइड्स में मेरा जो है वो अभी ड्राई नहीं हुआ था तो इसलिए मैंने क्या किया, थोड़ा सा आटा लेके इसको रब किया है कुछ इस तरह से अपोजिट डायरेक्शन में, है ना, जिस तरह जिस तरफ हमारे बाल हैं उसके अपोजिट डायरेक्शन में हमने कुछ सर्कुलर मोशन में इस मोशन में इस तरह से इसको घुमाना है कि हमारे बाल फटेंगे, हमें फील होगा। उतना फील नहीं होगा जितना वैक्सिंग वगैरह में होता है, बट हाँ हल्की हल्की सेंसेशन होगी क्योंकि हमारे फेस के बाल जो है वो बहुत छोटे छोटे होते हैं, ठीक है, और वो बहुत ईजिली निकल जाएंगे। आप इस प्रोसेस को डेली कर सकते हैं। बिलीव मी, मैं लास्ट फोर डेज से इसको कर रही हूँ और मुझे रिजल्ट्स बहुत अच्छे मिल रहे हैं। एक तो स्किन बहुत क्लियर हो रही है, साथ के साथ हमारे जो बाल हैं वो भी निकल रहे हैं। इसके बाद अपनी स्किन को बहुत ज़्यादा अच्छे से डीपली मॉइस्चराइज करना है। उसके लिए मैं यूज़ कर रही हूँ एलोवेरा और थोड़ा सा Badam oil. आप चाहें तो इस प्रोसेस को ज़्यादा अच्छे रिजल्ट्स के लिए रात को ही यूज़ करना और अपने फेस पे इस तरह से ऑयल और एलोवेरा का एक अच्छा सा अच्छा सा यानी कि एक थिक लेयर लगा के आपने छोड़ना है और आप सो सकते हैं। ये बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है, आपको बहुत अच्छा फील होने वाला है और स्किन तो इतनी क्लियर फील होगी कि आप पूछिए ही मत, ठीक है। अब आपको पता है आपको क्या करना है। वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल पे नए हैं तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो ताकि फ्यूचर में इसी तरह की इंटरेस्टिंग, बिल्कुल सेफ और बिल्कुल जीरो कॉस्ट की जो रेमेडीज़ हैं वो आपको देखने के लिए मिलेंगी, ठीक है। अब आप सो सकते हैं और सुबह आप देखेंगे आपको बहुत अच्छा फील होगा। अब हम मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, जितना हो सके पानी पिए। Thank you for watching.